मेरे परिवार जिनों प्राचिन कान में अयोध्या नगरी कैसी थी इसका वर्णन खोद महर्शी वालमी की जिने विस्तार से किया है उन्होंने लिखा है कोसलो नाम मुदितह स्फितो जन पदो महान निविष्ट सर्यू तिवे प्रभूत धन धान्यवान अर्थात वालमीज बताते हैं कि महान अयोध्यापुरी धन धान्य से परिपूर्ण थी सम्रुद्धी के सिखर पर थी और आनन्य से भरी हुई थी यानि अयोध्या में विज्ञान और बैराग्यतो थाई उसका वैभव भी शिखर पर था अयोध्यान नगरी की उसी पुरातन पहचान को हमें आधुनिक तांग से जोड़कर वापिस लाना है साथियों आने वाले समय में अयोध्यान नगरी अवद छेत्र ही नहीं बलकि पूरे यूपी के विकास को ये हमारी अयोध्या दिशा देने वाली है अयोध्या में स्री राम का भव्य मंदिर बनने के बार यहां आने वाले लोगों की संख्या में बहुत बड़ी वृद्धी होगी इसे ध्यान में रखते विए हमारी सरकार अयोध्या में हजारों करोड रुप्यों के विकास कारिय करा रही है अयोध्या को स्मार्ट बना रही है आज अयोध्या में सडकों का चौड़ी करन हो रहा है नए फुटपात बन रहे है आज अयोध्या में नए फ्लायोवर बन रहे है नए पूल बन रहे है अयोध्या को आसपास के जीलों से जोडने के लिए भी यातायात के साधनों को सुधारा जा रहा है साथियों आज मुझे अयोध्या धाम एरपोर्ट और अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन का लोकारपन करने का सवभागे मिला है मुझे खुसी है कि अयोध्या एरपोर्ट का नाम महर्शी वालमिकी के नाम पर रखा गया है महर्शी वालमिकी ने हमें रामायन के माध्यम से प्रभूश्री राम के कृतित्व से परिचित करवाया महर्शी वालमिकी लिए प्रभूश्री राम ने कहा था तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा विश्व बजर जिमी तुमरे हाथा अरफाथ हे मुनिनाथ आप त्रिकाल दर्शी है संपुन अभिश्व आपके लिए हथेली पर रखे हुए बेर के समान है ऐसे त्रिकाल दर्शी महर्शी वालमिकी जी के नाम पर अयोध्या धाम एरपोर्ट का नाम इस एरपोर्ट में आने वाले हर्यात्री को धन्य करेगा महर्शी वालमिकी द्वारा रचीत रामायान वो ज्यान मार्ग है जो हमें प्रभोश्री राम से जोडती है आदुनिक भारत में महर्शी वालमिकी इंटरनेशनल एरपोर्ट अयोध्या दाम हमें दिव्य भव्य नव्य राम मंदिर से जोडेगा आद। ऩया